मनोज तिवारी जी, आपसे शुरुआत कर रही हूं। Arvind Kejriwal और उनकी पूरी पार्टी ये कह रही है कि जब से हमने ये कहा है कि नोटों पर हिंदू देवी देवताओं के लक्ष्मी गणेश के फोटो होने चाहिए, तभी से BJP को लग रहा है कि उनकी जमीन खिसक रही है और इसलिए तमाम नेता एक एक करके हम पर हमले बोल रहे हैं और अब इस RTI को माध्यम बना लिया है।
देखिए प्राची जी, पहली बात तो ये जान लीजिए कि हमें किसी भी धर्म को या किसी भी व्यक्ति को कोई चीज़ देने में हमारी कोई आपत्ति नहीं है। हमारी आपत्ति सिर्फ इस पे है कि जो भी व्यवस्था दी जाए वो अगर धार्मिक रूप से दिया जाता है तो उस कैटेगरी के सभी लोगों को दिया जाना चाहिए। और इस नाते जो आज हमारे हाथ में RTI है, उस RTI का जब हम अध्ययन करते हैं तो हम दंग रह जा रहे हैं कि Arvind Kejriwal जी की सरकार जो दिल्ली में 2015-16 से ये एक कम्युनिटी के लोगों को तो महीना भी दे रही है, उनके सहायकों को भी महीना दे रही है। 185 जो वक्फ बोर्ड के अंदर मस्जिद आती है उसके लोग उसमें शामिल हैं, लेकिन वहीं दिल्ली के मंदिरों के पुजारी, दिल्ली के और जैसे समझ गुरुद्वारा के जो लोग पूजा करने वाले लोग होते हैं, ग्रंथी साहब लोग, या फिर और किसी धर्म को ये सुविधा प्राप्त नहीं है। ये सबके लिए होना चाहिए, ये हमारी मांग है। हो तो सबके लिए हो, नहीं तो किसी के लिए नहीं हो।
हम्म।
और ये एक चेहरा दिखाता है प्राची जी Arvind Kejriwal जी का, जो ये दिखाता है कि इनके दिखाने के दांत तो अलग हैं मगर खाने के अलग हैं। तो आपके चैनल पे जो एक लाइन बड़ी अच्छी चल रही है कि एक कम्युनिटी को कैश और एक कम्युनिटी को सिर्फ गणेश, तो ऐसी स्थिति में जो व्यक्ति बात कर रहे हैं उनकी नीयत पे बहुत बड़ा सवाल उठता है। सबके लिए समान नीति होनी चाहिए, जो Arvind Kejriwal की सरकार ने नहीं रखा। और इसलिए आज हम जैसे करोड़ों लोग जो इस देश में हैं ये सुने होंगे तो उनको पता चला होगा कि ये सिर्फ वोटों के लिए ही कुछ लोगों के मित्र हैं और कुछ नहीं।
ठीक। अकील खान जी, आम आदमी पार्टी पर आरोप इस बात को लेकर है कि तुष्टिकरण की राजनीति आम आदमी पार्टी करती है, हाथी के दांत दिखाने के कुछ और हैं और खाने के कुछ और हैं।
मुझे समझ नहीं आ रहा है, हमारे रिस्पेक्टेड मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बैठे हुए हैं, उन्हें वक्फ बोर्ड का एक्ट ही नहीं पता।
वक्फ बोर्ड किस, क्या किस बेसिस पे बना और किस लिए बना और किसके लिए बना और क्यों बना, ये सर को पता नहीं है हमारे सांसद साहब को। मुझे बड़ा ताज्जुब हो रहा है क्योंकि वक्फ का एक्ट साफ क्लियर कट बोलता है कि जो प्रॉपर्टी है वो वक्फ के जो मुस्लिम्स हैं वो डोनेट करते हैं वक्फ को प्रॉपर्टी, और उस वक्फ की प्रॉपर्टी को पूरा कंट्रोल करता है वक्फ बोर्ड। और वक्फ बोर्ड जो है उसकी इनकम पिछले आठ, सात आठ साल में, क्योंकि वो कई लोगों ने उसके ऊपर कब्जे कर रखे थे, उसकी इनकम बहुत बढ़ गई है। मतलब ये समझ लिए, मैं मैं कहना चाहूँगा मोर देन एट्टी टाइम्स बढ़ चुकी है, क्योंकि जो वक्फ बोर्ड के अंदर हमारे जो नए वक्फ के इंचार्ज आए हैं, जब से आम आदमी पार्टी आई है उस वक्त से इसकी इनकम कई गुना बढ़ चुकी है और उस इनकम को ही इस्तेमाल किया जाता है। कोई गवर्नमेंट का हमारे टैक्सेस से उसका कोई कनेक्शन ही नहीं है। और ये मतलब इस तरह की बातें करना कि मतलब वो गवर्नमेंट से दिया जा रहा है, मुझे बड़ा ताज्जुब होता है कि हमारे आ, मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इस तरह की बातें करेंगे, उसमें डिवीज़न करेंगे, उसमें लोगों को डिवाइड करने की कोशिश करेंगे। और दूसरी बात जो हमारे सर बोल रहे हैं कि आ, मतलब मठाधीशों को और जो मंदिर में क्यों नहीं दी जाती है, सर आपको पता नहीं है सर मंदिर के अंदर कितना इनकम होता है, चढ़ावे आते हैं। ये ये वही कंसेप्ट है जो जो मुस्लिम्स कंट्रीब्यूट करते हैं वक्फ के लिए और हिंदूज कंट्रीब्यूट करते हैं मंदिर के लिए। जो दान पेटी रखी जाती है और दान दिए जाते हैं, और आ, कई मंदिर तो इतने इतने बड़े अमीर हैं, उसमें लाखों करोड़ों रुपए आते हैं और वो इंस्टीट्यूशन चलाते हैं और वक्फ बोर्ड भी इंस्टीट्यूशन चलाता है एजुकेशनल।
नहीं नहीं, एक मिनट अखिल जी, आप थोड़ा कंफ्यूज कर रहे हैं। सुनिए अखिल जी, अखिल जी आप थोड़ा कंफ्यूज कर रहे हैं। आप ये बताइए, जो RTI में खुलासा हुआ है, एक मिनट सुनिए सर, RTI में जो खुलासा हुआ है, जो अभी मनोज तिवारी जी कह रहे थे, वो ये है कि सरकार की तरफ से सैलरी दी जा रही है और ना सिर्फ सैलरी दी जा रही है, एक सेकंड, सैलरी में इजाफा किया गया है, सैलरी बढ़ा भी दी गई है।
सरकार
सवाल इसको लेकर है, एक तरफ आप हिंदू देवी देवताओं की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप सिर्फ एक वर्ग को फायदा पहुंचा रहे हैं।
कितनी कितनी है? सुनिए सुनिए,
आशा वर्कर्स के लिए आपके पास पैसे नहीं है, यमुना साफ आप कर नहीं पा रहे हैं, तो इसे ही तो तुष्टिकरण का नाम दे रही है BJP.
देखिए यमुना को सफाई करने का एक अलग मुद्दा, मैं इसको पहले आपको डिस्कस कर लूँ कि जो पैसा है, जो पैसा है वो गवर्नमेंट के पास चला जाता है, वक्फ का, और गवर्नमेंट अलोकेट करती है फिर पैसे को, वो कंट्रोल कर रही है, कंट्रोलिंग अथॉरिटीज गवर्नमेंट। लेकिन पैसा कहाँ से आया है? पैसा आ रहा है जो डोनेट किए हैं जिन लोगों ने, और उस प्रॉपर्टी से जो बढ़ी है प्रॉपर्टी की इनकम, उससे पैसा आ रहा है। और आप बताइए कितना, पंद्रह हज़ार सोलह हज़ार रुपये उनको बेचारों को मिल रहे हैं अभी इस टाइम। वो पाँच सात हज़ार रुपये मिलते थे, किसी को वो भी नहीं मिलते थे। आज की डेट में कितना पैसा मिल रहा है जरा बताइए। आप सैलरी बढ़ाने की बात कर रहे हैं, अगर दो हज़ार से दस गुना बढ़ा दी भाई, बीस हजार कर दी, बहुत बड़ी बात हो गई। बीस हजार भी नहीं उनकी सैलरी तो। तो ये मतलब एक बेसिक जो रिक्वायरमेंट है उनकी वो पूरी नहीं हो रही थी बेचारों की।
आ रही हूं मनोज
मतलब आप अगर उनकी कंडीशन देखें ना, मुतवल्ली और मुतवल्ली तो खैर नहीं है उसके अंदर इन्वॉल्व में, जो इमाम है और जो मस्जिद के अंदर जो इतने मतलब पूरे अपना 24 आवर देते हैं, उनकी फैमिली की क्या कंडीशन है? अगर आप देखेंगे ना तो आपको बड़ा था मतलब आपको बड़ी वो शर्म आएगी कि मतलब एक मुस्लिम मुस्लिम कम्युनिटी के जो लीडर्स हैं उनकी ये हालत है।
इसके खिलाफ नहीं है कोई अकील खान जी, आप सवाल नहीं समझे। अकील खान जी, आप सवाल नहीं समझे। इसके खिलाफ कोई नहीं है कि आप उन्हें पैसे मत दीजिए, आप उनको सैलरी मत दीजिए। अगर आप कर रहे हैं, एक वर्ग के लिए कर रहे हैं, तो बाकी वर्ग को भी करिए। बाकी वर्ग के हाथ में ये झुंझुना मत पकड़ाइए कि नोट पर हम लक्ष्मी जी और गणेश जी की तस्वीर लगा देंगे, आप खुश हो जाइए।
सुनिए, अरे मैं, मैं हमारे हम मैं हमारे देश के प्रधानमंत्री पूछना चाहूंगा, पांच लाख करोड़ का इन्होंने पांच लाख करोड़ का टैक्स रिबेट क्यों दिया है? देश की जनता भूखी मर रही है, इकोनॉमिक कंडीशन कचरे में जा रही है, इसका कुंडा हो चुका है। इंटरनेशनली आपको हर जगह से रिपोर्ट आ रही है और आपकी राजनीतिक जो है पार्टियां कितना खा रही हैं पैसा, दस लाख तिरसठ हजार करोड़ का आपने दे दिया है, जो मतलब जो आपके लोग हैं अडानी अंबानी एंड गैंग पार्टी, उनको दे रखा पैसा आपने माफ कर दिया है। जो देश की जनता का गाड़ी कमाई का पैसा था, खून पसीने की कमाई का पैसा बैंकों में था, वो आपने उनको दे दिया। तो ये आप बताइए कि पहले आप जो है पेन्नी वाइज और पौंड फुलिश, अरे जो पौंड है इतना करोड़ों करोड़ों का आपने बर्बाद किया, उसको पहले देखिए। और ये बेचारे छोटे छोटे पांच सात हजार रुपए दस हजार रुपए कमाने वाले, उनके ऊपर आप कर रहे हैं डिवाइड एंड रूल है।
अकील जी, जब आपसे सवाल पूछें तो आप दूसरों पर सवाल खड़े करने लगते हैं। अपने ऊपर जो सवाल खड़े हो गए हैं, आपके ऊपर जो आरोप लग गए हैं, उसका जवाब पहले दीजिए।
आप देश की जनता को।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।